Hello India, welcome to Indian AI production. Machine learning end to end project till deployment, part number 22, train machine learning model, better way for all models. अब हम model training इस फेज में आ चुके हैं, इसी के साथ हम cross validation इस फेज में भी आ चुके हैं। तो लास्ट वीडियो में हमने देखा था कि भाई हमें किस तरीके से बेस्ट Machine Learning model को सेलेक्ट करना है। तो वहां पर हमने बता दिया कि भाई ऐसा कोई मेन रूल नहीं है जिसका इस्तेमाल करके आप बोलोगे कि भाई ये एक्स वाई जेड मॉडल ले ले, इसको ट्रेन कर ले और उसके बाद यही बेस्ट मॉडल होगा जिसका इस्तेमाल करके आपको बेस्ट एक्यूरेसी मिलेंगी। ऐसा नहीं होता है। हाँ, हालांकि आपको हिंट मिलेगा कि भाई कौन सा एल्गोरिथम आपको फर्स्ट ट्राई करना है, राइट। बट ऐसा कोई हार्ड रूल नहीं है जिसका इस्तेमाल करके आप बोलोगे कि भाई यही एक्स वाई जेड मॉडल है जिसको ट्रेन करो और यही बेस्ट मॉडल आपके प्रॉब्लम के लिए है। तो हमारा मेन टारगेट क्या रहेगा, हम मल्टीपल मॉडल जो अच्छे खासे मॉडल से, जो पावरफुल मॉडल से, उसको हम क्या करेंगे, उसका इस्तेमाल करके हमारे प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले हम जितने भी मॉडल हमारे पास अवेलेबल है, जो बेस्ट मॉडल्स है, उनको हम ट्रेनिंग करेंगे, उसके बाद उसकी एक्यूरेसी चेक करेंगे और जो मॉडल हमें बेस्ट एक्यूरेसी देता है उसके साथ हम आगे जाएंगे फाइन ट्यून करने के लिए, राइट। तो चलो यार, आज के इस वीडियो में हम देखते हैं कि हम किस तरीके से Machine Learning model, बेसिकली इस वीडियो में हम multiple machine learning regressor model है जिसको हम ट्रेन करेंगे, राइट। और इसके बाद हम देखेंगे कि भाई कौन सा मॉडल बेस्ट है हमारे प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। तो लास्ट जो हमारा प्रैक्टिकल स्टूडियो था उसमें हमने देखा था फीचर स्केलिंग, राइट। तो अब हम क्या करेंगे, हम नीचे आएंगे और यहाँ पर हम एक हेडिंग देंगे ट्रेन, सॉरी ट्रेन एमएल और मॉडल, राइट। तो यार हमने बहुत सारे, मतलब अप्रॉक्सीमेटली 21 ट्यूटोरियल बनाए हैं इस घड़ी का इंतज़ार करने के लिए। तो दोस्तों यहाँ पर हमने बहुत सारी मेहनत की और आज जब हम इस मॉडल को ट्रेन करेंगे तब हम पता चलेगा कि भाई हमारी मेहनत कितनी रंग लाई है। तो चलो यार हम ट्रेन एमएल मॉडल इस फेज को कंटिन्यू करते हैं और यहाँ पर हमें अब ध्यान रखना है। यहाँ पर हमने लास्ट ट्यूटोरियल में देखा था कि भाई हमें किस तरह से बेस्ट Machine Learning model को हमें चूज करना है, तो हमें वहीं पे सिंटैक्स भी मिलने वाला है। तो लास्ट ट्यूटोरियल में हमने देखा था कि कोई भी Machine Learning model को ट्रेन करना है तो उसका सिंटैक्स क्या होता है। तो सिंटैक्स जानने के लिए हम क्या कहाँ पर गए थे, यही scikit-learn dot O R G slash table slash, और वहाँ पर हमने रिग्रेशन के ऊपर क्लिक किया था। रिग्रेशन के ऊपर क्लिक करने के बाद हमें बहुत सारे Machine Learning मॉडल्स के यहाँ पर लिंक मिले थे। जैसे कि मान लो अभी आप ट्रेन करना चाहते हो isotropic, right, isotropic isotropic regression. तो यहाँ पर आपको क्या करना है, आइसोट्रोनिक के ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप इस जगह पर आ जाओगे और यहाँ पर आप देखो इस आइसोट्रोनिक मॉडल को किस तरीके से ट्रेन करना है। बेसिकली ये उसका क्लास है, इस क्लासेस को कितने पैरामीटर बेसिकली आप बोलोगे आर्गूमेंट कितने दे सकते हैं, उसको सही तरीके से एक्सप्लेन किया है तो आप इसको पढ़ो। कौन सा आर्गूमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, बेसिकली इस क्लास के लिए, तो आप ये भी जान सकते हो। सिंटैक्स यहाँ पर आपको नीचे मिल जाएगा। ये तो बेसिकली मेक अ रिग्रेशन, तो यहाँ पर डेटा सेट मिलने वाला है। यहाँ पर मेन है हमारा algorithm, sklearn dot isotonic, वहाँ से हम इंपोर्ट करेंगे isotonic, isotonic regression, right, isotonic regression. तो यहाँ पर हम मेक रिग्रेशन यहाँ पर क्लिक, अ, क्रिएट करेंगे। उसके बाद आइसोटोनिक, अ, यहाँ पर हम देंगे एक्स वाई जेड वैल्यू और हमारा मॉडल ट्रेन हो जाएगा। उसके बाद हम उसको प्रेडिक्ट करेंगे। तो यहाँ पर आपको सिंटैक्स मिल जाता है। तो यही इसी तरीके से हम क्या करेंगे, जितने भी हमारे पास Machine Learning मॉडल्स है, राइट, तो सारे के सारे Machine Learning model की हम सिंटैक्स यही से लेने वाले हैं। कोई भी ऐसा बंदा नहीं है जो पैदा हो गया उसके बाद उसके दिमाग में सिंटैक्स पता है, ऐसा नहीं होता है। या किसी बंदे ने सिंटैक्स लर्न कर लिया उसके बाद कंपनी में जाएगा तो ऐसा नहीं होता कि उसको सिंटैक्स याद रहेगा। मैक्सिमम नहीं, पूरे के पूरे लोग क्या करते हैं, जो भी different different machine learning model training करते हैं तो ये sklearn वेबसाइट का इस्तेमाल करते हैं, यहाँ से सिंटैक्स को कॉपी करते हैं और पेस्ट करते हैं और उसके बाद प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं, राइट। तो आपको हेजिटेट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जब भी आपको सिंटैक्स नहीं आता है तो कोई बात नहीं, गूगल करो, वहाँ से सिंटैक्स कॉपी करो। हालांकि आपको ये पता होना चाहिए कि भाई कौन से प्रॉब्लम को किस तरीके से सॉल्व करना है, वो टेक्निक तो आपको आनी चाहिए, वो आप किसी से कॉपी नहीं कर पाओगे। तो आई होप आपको समझ में आ चुका है कि भाई हम सिंटैक्स किस तरह से लेते हैं। तो यहाँ पर अभी मैं क्या करने वाला हूँ, मैंने ऑलरेडी सारे के सारे जितने मुझे Machine Learning model ट्रेन कर रहे हैं उसका मैंने कोड ऑलरेडी लिखा है, तो वही कोड यहाँ पर मैं पेस्ट करूँगा। तो यहाँ पर मैं पूरे के पूरे मॉडल यहाँ पर पेस्ट करने वाला हूँ। तो देखो मैंने, आ, S K L N dot S V M से लिया S V R support vector regressor, ये कैपिटल है, यहाँ पर आपको ध्यान रखना है। S K L N dot linear model से मैंने लिया लीनियर रिग्रेशन, उसके बाद लीनियर मॉडल से मैंने लिया स्टोकेस्टिक ग्रेडियंट डिसेंट रिग्रेसर, उसके बाद नेबर से लिया मैंने के नेबर रिग्रेसर, मतलब के, के नियरेस्ट नेबर एल्गोरिथम है ये। गॉसियन प्रोसेस से लिया मैंने Gaussian process regressor, S K L N dot tree से मैंने लिया decision tree regressor, S K L N dot ensemble से लिया मैंने ग्रेडियंट बूस्टिंग रिग्रेसर, एंसेंबल से यहाँ से मैंने लिया रैंडम फॉरेस्ट, उसके बाद न्यूरल नेटवर्क का भी हमने यहाँ पर इस्तेमाल किया S K L N dot neural network, वहाँ से हमने लिया मल्टी लेयर परसेप्ट्रॉन रिग्रेसर, उसके बाद हमने यहाँ पे लास्ट में लिया एक्सजीबूस्ट, राइट। तो एक्सजीबूस्ट हमने लिया एक्सजीबूस्ट रिग्रेसर। ध्यान रखना है आपके सिस्टम में ये आप ट्यूटोरियल आप फॉलो कर रहे होंगे तो वहाँ पर हमने एक्सजीबूस्ट लाइब्रेरी को इंपोर्ट नहीं किया, बेसिकली इंस्टॉल नहीं किया, तो वहाँ पर आपको इसको इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो जब भी आप एक्सजीबूस्ट इस पैकेज को इंपोर्ट करेंगे तो सबसे पहले उसको आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो इंस्टॉल करने के लिए एकदम सिंपल टेक्निक है, आप ऊपर जाओ, एक मैं नहीं से लेता हूँ यार, यहाँ पर आपको लेना है एक्सक्लेमेटरी मार्क, उसके बाद लिखना है पिप इंस्टॉल sklearn, sklearn नहीं एक्सजीबूस्ट। तो यहाँ पर आपको कॉपी करना है एक्सजीबूस्ट और यहाँ पर पेस्ट करना है और इसको एग्जीक्यूट करना है। जैसे आप एग्जीक्यूट करोगे तो आपके सिस्टम में एक्सजीबूस्ट मॉडल इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा। मेरे सिस्टम में ऑलरेडी इंस्टॉल है, मैंने कर लिया था, तो यहाँ पर मुझे रिक्वायरमेंट सेटिस्फाइड ये करके मैसेज आ जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे सिस्टम में ऑलरेडी लिख के आ चुका है कि भाई रिक्वायरमेंट ऑलरेडी सेटिस्फाइड, तो क्योंकि मेरे सिस्टम में ऑलरेडी इंस्टॉल था, बट आपके सिस्टम में ऐसा नहीं होगा। तो यहाँ पर इस मॉडल को इंस्टॉल करने के लिए बहुत टाइम नहीं लगता, कुछ चुनिंदा एमबी का इस्तेमाल लगता है। तो ये बहुत छोटा पैकेज है।
उसके बाद आपको क्या करना है, सारे के सारे मॉडल को आपको क्या करना है, इंपोर्ट करना है। तो इंपोर्ट करने के लिए एक बार देख लो कि भाई हर एक मॉडल का जो स्पेलिंग सही होना चाहिए, जैसे कि लीनियर रिग्रेशन में एल कैपिटल है, आर कैपिटल है, तो आपको देखना है ये केस सेंसिटिव रहता है, तो आपको स्पेलिंग का ध्यान रखना पड़ेगा, राइट। और आपको सारा का सारा सोर्स कोड चाहिए तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वेबसाइट के लिंक मिल जाएंगी, वहाँ से आप ये सारा का सारा कोड कॉपी कर सकते हो। तो चलो हम सारे के सारे मॉडल को इंपोर्ट करते हैं। तो यहाँ पर हमारे सारे के सारे मॉडल सक्सेसफुली आ चुके हैं। और यहाँ पर हमने एक मॉडल नहीं लिया जो हमने पहले बोला था आइसोटोनिक, तो भाई आइसोटोनिक रिग्रेसर को भी हम यहाँ से ले लेते हैं और हम यहाँ पर कॉपी करके पेस्ट करते हैं। तो मैं यहाँ पर ले लूँ, चलो यही से ले लेता हूँ मैं आइसोटोनिक। तो इसको फिर से एग्जीक्यूट करते हैं। ओके, तो हमारे मॉडल आ चुके हैं। नेक्स्ट अभी हम क्या करते हैं, हम जितने भी हमारे पास मॉडल्स है इस मॉडल्स का हम क्या करते हैं, हम एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करते हैं। तो ऑब्जेक्ट क्रिएट करने के लिए हम क्या करेंगे, ये हमारा क्लास लेंगे, उसके बाद पैरेंथेसिस देंगे। अब इस क्लास को हम मल्टीपल आर्गूमेंट्स दे सकते हैं, बट फिलहाल हम क्या करेंगे, जो भी बाय डिफॉल्ट आर्गूमेंट की वैल्यू है वही आर्गूमेंट का इस्तेमाल करके हम क्या करेंगे, Machine Learning model को ट्रेन करेंगे। तो यहाँ पर हम लेते हैं S V R space equals to, right. तो इस तरीके से अभी हम क्या करेंगे, ईच एंड एवरी क्लास का हम क्या करेंगे, ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे। बेसिकली एल्गोरिथम का हम ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे। तो मैंने ऑलरेडी ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लिया है, तो यहाँ पर डायरेक्ट मैं पेस्ट करूँगा सारे के सारे एल्गोरिदम्स के ऑब्जेक्ट। तो ऑलरेडी मैंने एस वी आर को यहाँ पर डिफाइन कर लिया, तो मैं इसको हटा दूंगा। तो यहाँ पर stochastic gradient descent, K nearest neighbour, gradient, Gaussian process regressor, decision tree, gradient boosting regressor, random forest, XGBoost, okay सारे के सारे मैंने ले लिए हैं। बस आइसोटोनिक रिग्रेशन बाकी था, तो इसको भाई मैं नीचे ही ले लेता हूँ। उसका हम करेंगे क्लास और इसका एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे, आई आर ई कर लेता हूँ मैं, short form isotonic, isotonic regression. तो चलो यार सब क्लास को भी हम क्या करते हैं, हम लोड करते हैं। तो हमारे पास क्लास आ चुके हैं और इसके ऑब्जेक्ट क्रिएट हो चुके हैं। अब हम क्या करते हैं, एक डिक्शनरी क्रिएट करते हैं और उस डिक्शनरी में हमारा क्लास रहेगा, बेसिकली मॉडल रहेगा, और उसके बाद उस मॉडल का नाम रहेगा एज अ स्ट्रिंग करके। तो हम यहाँ पर एक डिक्शनरी ले लेते हैं, मैंने ऑलरेडी क्रिएट कर लिया है। तो इस डिक्शनरी में ए की है, राइट, और उसमें हमने वैल्यू डाली एक लिस्ट, लिस्ट में हमने दो चीज़ें डाली, एक है उसका नाम, मॉडल का नाम एज अ स्ट्रिंग करके, और उसके बाद हमने यहाँ पर डाला डायरेक्ट मॉडल, राइट। ये जो एल आर वैल्यू है, तो एल आर वैल्यू हमने यहाँ पर डाले, तो ये हमारा मॉडल है। तो इस तरीके से हमने मैक्सिमम जितने भी मॉडल से सारे के सारे मॉडल से यहाँ पर हमने इंफॉर्मेशन फिलअप कर दिया, लेकिन आइसोटोनिक रिग्रेशन बाकी था, तो यहाँ पर आपको एक्सप्लेन करने के लिए भी मैं समझा देता हूँ। जैसे A B C D E F G H I J, यहाँ पर लेता हूँ मैं एक वैल्यू एक के, राइट। उसके बाद यहाँ पर एक लिस्ट लेता हूँ और लिस्ट में सबसे पहले मुझे क्या करना है, आइसोटोनिक रिग्रेशन, ये एक मुझे स्ट्रिंग लेनी है, बेसिकली मॉडल का नाम दे रहा हूँ मैं। उसके बाद कॉमा लेना है, कॉमा लेने के बाद इस मॉडल को यहाँ पर मैं दे दूंगा। अब ये मैं क्यों कर रहा हूँ, इसका इस्तेमाल किस तरीके से होने वाला है ये आगे चल के आपको समझ में आ जाएगा। बस आपको एक बार इस तरीके से डिक्शनरी क्रिएट कर लेनी है। अब हमें क्या करना है, अभी हमारे पास मॉडल भी है, अब हमें चाहिए एक्स ट्रेन डेटा और वाई ट्रेन डेटा।
राइट। इससे क्या होगा, हमारा मॉडल ट्रेन होगा। ट्रेन होने के बाद हमें टेस्ट करना पड़ेगा। तो टेस्ट करने के लिए हमारे पास चाहिए X test data and Y test data, लेकिन हमारे पास वाई टेस्ट डेटा नहीं है, नहीं है ना। देखो ऊपर चलो आपको बताता हूँ। देखो यहाँ पर हमारे पास एक्स ट्रेन है, एक्स टेस्ट है, वाई ट्रेन है, लेकिन वाई टेस्ट नहीं है। तो जब हम Model training करेंगे उसके बाद हम टेस्ट करेंगे, उसका स्कोर निकालने के लिए हमारे पास एक्स टेस्ट भी चाहिए और वाई टेस्ट भी चाहिए। तो वाई टेस्ट मतलब हमारा ग्राउंड ट्रूथ रहेगा, और उसके बाद हम जब एक्स टेस्ट का इस्तेमाल करके हम क्या करेंगे, वाई प्रेडिक्ट करेंगे, तो वाई प्रेड मिलेगा। तो Y predict and Y test दोनों चीज़ रहेंगे तभी हम स्कोर निकाल सकते हैं। बट हमारे पास ऐसा कुछ है नहीं, तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें X train and X Y train से हमें 80% डेटा ट्रेनिंग के लिए और और रिमेनिंग डेटा जो 20% है हमें टेस्टिंग के लिए इस्तेमाल करना पड़ेगा। लेकिन हम ये काम नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे, हम क्या करेंगे, cross validation का इस्तेमाल करेंगे। तो cross validation का इस्तेमाल करके क्या होगा कि हमारे पास जो एक्स ट्रेन डेटा है उससे हम क्या करेंगे, कुछ पार्ट में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। जैसे कि मान लो पांच पार्ट में हमने डिस्ट्रीब्यूट कर लिया, तो उससे क्या होगा, एक पार्ट हम रखेंगे टेस्टिंग के लिए और रिमेनिंग फोर जो पार्ट है वो उसको हम ट्रेन करेंगे, राइट। और इस तरीके से हम क्या करेंगे, ऐसे पांच बार मॉडल को ट्रेन करेंगे और उस पांच बार हम क्या करेंगे, डिफरेंट डिफरेंट पार्ट जो फाइव पार्ट्स है उस फाइव पार्ट में से एक एक पार्ट हमका इस्तेमाल करके मॉडल को टेस्ट करते रहेंगे और उसके बाद एवरेज करके जो हमें एक्यूरेसी मिलेंगी उस एवरेज का इस्तेमाल करके हम समझेंगे कि भाई हमारा मॉडल किस तरीके से परफॉर्मेंस दे रहा है। अब ये cross validation क्या होता है ये आपको समझना है, तो इसके ऊपर हमने स्पेशल वीडियो बनाया है, आपको आई कार्ड में या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो की लिंक मिल जाएंगे, जिससे आप समझ सकते हो कि भाई ये cross validation क्या वाला है, राइट। तो चलो इसका भी मैंने कोड ऑलरेडी लिखा है टू सेव द टाइम, तो इस कोड को मैं यहाँ पर पेस्ट कर दूंगा। तो सबसे पहले इस डिक्शनरी को एग्जीक्यूट करते हैं। तो हमारी डिक्शनरी सक्सेसफुल एग्जीक्यूट हो चुकी है। तो यहाँ पर चलो cross validation का मैं पूरा का पूरा कोड डाल देता हूँ। तो यहाँ पर sklearn dot Model selection, इससे हम क्या करेंगे, के फोल्ड और उसके बाद क्रॉस वैल स्कोर। तो के फोल्ड का इस्तेमाल किस लिए करेंगे, हमारे पास जो भी डेटा सेट है उस डेटा में से कितने हमें फोल्ड क्रिएट करने हैं, बेसिकली उस डेटा का हमें पार्ट पार्टीशन कितने करने हैं ये हमें बताएंगे, राइट। और किस तरीके से हमें पार्टीशन करने हैं तो ये के फोल्ड क्लास हैंडल कर देगा। नेक्स्ट है sklearn डॉट मैट्रिक्स, इस मैट्रिक्स से हम क्या करेंगे, हमारे मॉडल की एक्यूरेसी हम चेक करेंगे, राइट। तो यहाँ पर हमारा मेक अंडरस्कोर स्कोर और उसके बाद है आर टू अंडरस्कोर स्कोर। तो भाई ये आर टू अंडरस्कोर स्कोर क्या बला है, तो भाई ये मैट्रिक्स है हमारे रिग्रेशन मॉडल को इवेल्युएट करने के लिए। तो जैसे कि आर स्क्वायर के फॉर्मूला भी है, यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूंगा। आर स्क्वायर का फॉर्मूला है R square equals to one minus R S S divided by T S S. तो आर एस एस का मतलब क्या होता है, इसका मतलब ये होता है कि भाई sum of square of residual, और हमारे पास टी एस एस का मतलब क्या होता है, टोटल सम ऑफ स्क्वायर। पूरा फॉर्मूला आपको डिटेल में जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हो summation of Y I minus Y I hat whole square divided by summation of Y I minus Y bar. इस बार का मतलब होता है कि जितने भी हमारे पास वाई में वैल्यूज है उसकी मीन वैल्यू, बेसिकली ये mean value Y I minus Y mean value whole square. तो ये हमारा फॉर्मूला, इसका फॉर्मूला का इस्तेमाल करके हमें वैल्यू मिलेगी, क्या मिलेंगी, हमें पॉजिटिव वैल्यू मिल सकती है या निगेटिव वैल्यू मिल सकती है। पॉजिटिव वैल्यू मैक्सिमम, मैक्सिमम हमें कितनी मिलेगी, वन मिलेगी, और निगेटिव वैल्यू हमें कितनी भी मिल सकती है, राइट। तो बेस्ट चीज़ कौन सी होगी, जो हमें पॉजिटिव वैल्यू मिलेगी नियर टू द वन, इसका मतलब ये होगा कि हमारा मॉडल बेस्ट मॉडल है, और जो हमारा मॉडल निगेटिव वैल्यू देगा तो वो हम बोलेंगे भाई ये वर्स्ट मॉडल है, राइट। तो आपको समझ में आ चुका है कि भाई आर स्क्वायर का इस्तेमाल हम किस लिए करते हैं, हमारे मॉडल को इवेल्युएट करने के लिए। बेस्ट मॉडल कौन सा रहेगा, जो model value nearest to the one देगा। तो चलो ये भी हमने समझ लिया है। तो ये हमारा आर स्क्वायर। तो सबसे पहले हमें क्या करेंगे, एक फंक्शन क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पर हमने एक फंक्शन क्रिएट कर लिया है, ये हमारा खुद का फंक्शन है, ये प्रीडिफाइंड फंक्शन नहीं है। तो हमने फंक्शन को नाम दिया टेस्ट अंडरस्कोर मॉडल, आप कोई भी नाम दे सकते हो। इसमें हमने कुछ पैरामीटर दिए, जैसे कि मॉडल है, यहाँ पर हम मॉडल दे देंगे। उसके बाद हमारा X train data and Y train data हम इस, इस फंक्शन को दे देंगे। ये के फोल्ड का मतलब क्या है, के फोल्ड का मतलब ये कि भाई जो भी हम डेटा देंगे उस डेटा को कितने पार्ट में डिवाइड करना है। तो यहाँ पर एक आर्गूमेंट है इसका, बेसिकली एन अंडरस्कोर स्प्लिट। तो ये क्या करेंगे, हमारे डेटा को कितने पार्ट में स्प्लिट करना है। तो यहाँ पर हमने लिया सेवन वैल्यू। उसके बाद उस डेटा को शफल करना है कि नहीं करना है, तो हम बोलेंगे भाई शफल कर दो। तो हमने वैल्यू लिया ट्रू, रैंडम स्टेट दिया हमने फोर्टी फाइव, राइट। तो इसी पैटर्न में हमारे डेटा को शफल करेंगे, राइट, रैंडमली सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद है आर स्क्वायर, उसके लिए हमें क्या करना है, मेक अंडरस्कोर स्कोर। तो इसको हम बता देंगे कि भाई ये आर अंडरस्कोर स्कोर ये हमें इवेल्युएशन मैट्रिक्स का इस्तेमाल करना है। तो इस तरीके से ये क्या करेगा, स्कोर कैलकुलेट करेगा, राइट। नेक्स्ट हमें क्या करना है, नेक्स्ट हमारा फंक्शन है cross underscore val underscore score, right. तो इसका इस्तेमाल करके हमें कुछ पैरामीटर देने हैं, जैसे कि मॉडल, जो भी हमें मॉडल ट्रेन करना है वो हम मॉडल देंगे। जैसे कि यहाँ पर हमने डिफरेंट डिफरेंट मॉडल्स है, इसमें से हम कोई भी मॉडल दे देंगे। और उसके बाद एक्सटेंड डेटा, वाइट डेटा, उसके बाद हमारे डेटा को कितनी बार स्प्लिट करना है, राइट, और कितने बार हमें मॉडल को ट्रेन करना है। तो ये सीवी बताएंगे, तो सीवी बताएंगे कहाँ से, यहाँ से। और यहाँ पर हमने वैल्यू दी सात, तो मतलब सेवन टाइम्स हमारा मॉडल ट्रेन होगा डिफरेंट डिफरेंट सेवन पार्ट के साथ, डेटा का पार्ट के साथ। उसके बाद स्कोरिंग है हमारे पास आर टू, मतलब हमें इवेल्यूशन मैट्रिक्स क्या है हमारा आर स्क्वायर। और इस तरीके से हमें क्या मिलेगा, R square underscore val underscore score, ये वैल्यू मिलेंगी। तो ये वैल्यू हमें मिलेंगे लिस्ट में, तो हमें आर स्क्वायर वैल्यू मिलेंगी लिस्ट, और हमें टोटल सेवन मॉडल की वैल्यू मिलेंगी। तो सारे के सारे के मॉडल की वैल्यू हम लेके उसको मीन कर देंगे, तो हमें मीन वैल्यू मिलेंगी। और उस मीन वैल्यू को हम क्या करेंगे, लिस्ट में स्टोर कर रहे हैं, और लिस्ट में स्टोर करने के बाद हम क्या करेंगे, उसको रिटर्न कर देंगे, राइट। तो ये हमारा फंक्शन है भाई, आपको समझ में आ चुका है, नहीं आ चुका है तो जहाँ से मैंने स्टार्ट किया आपको बताना, वहाँ से इसको फिर से देख लो। तो चलो इस फंक्शन को पहले एग्जीक्यूट करते हैं। अब एग्जीक्यूट करने के बाद हम क्या करेंगे, हम इस फंक्शन को वन बाय वन हमारे जितने भी मॉडल्स है वो मॉडल्स देंगे और उसकी हम एक्यूरेसी क्या करेंगे, हम नोट डाउन करेंगे। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, फॉर लूप लगाएंगे, फॉर यहाँ पर हम लेंगे मॉडल इन मॉडल्स, ओके। तो यहाँ पर हमारे मॉडल्स कहाँ पर अवेलेबल है, इसमें मॉडल्स अवेलेबल है। तो यहाँ पर हमें वन बाय वन मॉडल मिलेगा। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले प्रिंट करेंगे मॉडल का नाम, ट्रेनिंग मॉडल, और हमारा ट्रेनिंग मॉडल क्या है, ट्रेनिंग मॉडल है हमारा मॉडल में से नहीं नहीं यहाँ से आएगा मॉडल्स, ये डिक्शनरी है, डिक्शनरी में से हम क्या करेंगे, हम लेंगे भाई की, और की लेने के बाद की में से हम क्या करेंगे, की में ज़ीरो इंडेक्स पे है, वन इंडेक्स पे मॉडल है, तो हम ज़ीरो इंडेक्स पे हम मॉडल का नाम यहाँ पर प्रिंट करेंगे। तो यहाँ पर हम नाम प्रिंट करेंगे। उसके बाद हमें क्या करना है, हमें स्कोर चाहिए, तो स्कोर हमें कहाँ से मिलेगा, हमें मिलेगा टेस्ट मॉडल से। तो टेस्ट मॉडल लेते हैं। टेस्ट मॉडल इस फंक्शन को हमें क्या क्या पैरामीटर देने, एक है हमारा मॉडल, तो मॉडल का हमारा है मॉडल्स में जाकर मॉडल में वन इंडेक्स पे, यहाँ पर देखो वन इंडेक्स पे हमारे पास मॉडल है, तो यहाँ पर हम इसको कॉपी करेंगे। कॉपी करने के बाद हम यहाँ पर जस्ट जीरो की जगह पर वन देंगे, तो हमें यहाँ पर मिलेगा मॉडल। मॉडल मिलने के बाद हमारे पास वही एक्सटेंड डेटा है, वाई ट्रेन डेटा है, ऊपर ही है, किधर है ये हमारे पास डेटा है एक्सटेंड डेटा, यहाँ पर X train data and Y train data. तो भाई नेम तो हमारे पास सेम कॉपी पेस्ट ही करना है क्योंकि सेम नेम है। तो यहाँ पर हमने लिया एक्सट्रीम डेटा और यहाँ पर हमने लिया वाई ट्रेन डेटा, इसको दे देंगे, देने की भी ज़रूरत नहीं, ऑलरेडी यहाँ पर दे दिया है, राइट। तो ये हमें क्या मिलेगा, ये हमें देगा स्कोर, स्कोर देगा हमें लिस्ट के फॉर्मेट में। तो हम क्या करेंगे, प्रिंट करेंगे सबसे पहले, प्रिंट स्कोर ऑफ मॉडल, और इसको हम प्रिंट कर देंगे तो हमें लिस्ट में दे देगा। अब हम क्या करेंगे, जितना भी हमें स्कोर मिलने वाला है उस स्कोर को हम एक लिस्ट में स्टोर करेंगे। तो यहाँ पर हम एक लिस्ट लेते हैं मॉडल्स अंडरस्कोर स्कोर, तो यहाँ पर हमने एक लिस्ट कर दिया। ये लिस्ट में हम क्या करेंगे, हर एक मॉडल का स्कोर हम अपेंड करते रहेंगे और उसके बाद उस मॉडल का नाम भी। तो हम यहाँ पर लेंगे अपेंड और यहाँ पर हमने लिया लिस्ट, हमें यहाँ पर मिलता है मॉडल का नेम, तो यहाँ पर हमने कॉपी कर लिया और लिस्ट में डाल दिया मॉडल का नाम। उसके बाद हमें मॉडल का स्कोर जिस वेरिएबल मिलता है तो इसको हमने वो मॉडल का स्कोर भी डाल देंगे। और स्कोर में हमें मिलती है लिस्ट वैल्यू, तो लिस्ट में से हमें क्या करना है, जीरोथ वैल्यू लेनी है, तो हमने लिया जीरोथ वैल्यू। तो चलिए यार इसको एग्जीक्यूट करते हैं और देखते हैं कि हमारा machine learning model, different different machine learning model train होंगे और कौन सा Machine Learning model हमें बेस्ट एक्यूरेसी देने वाला है। तो दोस्तों यही घड़ी के लिए हमने टोटल 21 वीडियो, 21 वीडियो बनाए हैं और आई होप आपने उस 21 वीडियो को सही तरीके से देखे होंगे, सही तरीके से समझे होंगे, राइट। कोई भी आपको डाउट आता है तो उस पर्टिकुलर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप जाओ और वहाँ पर आप मेंशन करो, मुझे टाइम मिलेगा तो मैं बिल्कुल उसका आपको जवाब दूंगा। तो चलो दोस्तों वो घड़ी आ चुके हैं और आज हम Machine Learning model को ट्रेन करेंगे। हम यहाँ पर एक दो तीन Machine Learning model train नहीं करने वाले, हम दुनिया के सबसे best powerful Machine Learning model को ट्रेन करने वाले। हमारे पास टोटल कितने Machine Learning model है, one two three four five six seven eight nine ten eleven, total eleven machine learning model को हम ट्रेन करेंगे। आई होप आपने ज़िंदगी में कभी ट्रेन नहीं किए होंगे इतने मॉडल। हम एक साथ Machine Learning model को ट्रेन करेंगे और उसको इवेल्युएट भी करने वाले हैं, राइट। तो बेसिकली हम cross validation का इस्तेमाल करके हम मॉडल को इवेल्युएट करते हैं, राइट। ट्रेन मॉडल हमें यहाँ पर नहीं मिलेगा, हम क्या करेंगे, सबसे पहले देखेंगे कि भाई कौन सा मॉडल हमें बेस्ट एक्यूरेसी दे रहा है, उसके बाद उस मॉडल को हम ट्रेन करेंगे, राइट। यहाँ पर भी ट्रेनिंग होती है बट वो मॉडल हमें रिटर्न नहीं मिलता है, लेकिन हमें उस मॉडल की एक्यूरेसी मिलती है। तो चलो यार अभी हम Machine Learning model को इवैल्यूएट करते हैं और देखते हैं कि भाई हमारा कौन सा machine learning model best accuracy देने वाला है। तो चलो यार शिफ्ट प्लस एंटर बटन को प्रेस करते हैं और ट्रेनिंग प्रोसेस को स्टार्ट करते हैं। लीनियर रिग्रेशन मॉडल ट्रेन हो चुका है, उसने हमें एक्यूरेसी दी है माइनस फोर पॉइंट नाइन्टी फोर। हमारा S V R support vector regressor भी ट्रेन हो रहा है। तो चलो यार ये हमारा मॉडल कितनी एक्यूरेसी देता है हमें पता चलेगा। तो इसने हमें एक्यूरेसी दी है माइनस जीरो पॉइंट फाइव फोर, ये भी बहुत ख़राब मॉडल है। स्टोकेस्टिक ग्रेडियंट डिसेंट, इसने भी बहुत ख़राब वैल्यू एक्यूरेसी दी है, ये भी बहुत ख़राब है। के नियरेस्ट नेबर रिग्रेसर, इसने हमें अच्छी खासी एक्यूरेसी दी है as compare to previous model zero point five five percent. तो इसने अप्रॉक्सीमेटली फिफ्टी परसेंट एक्यूरेसी दी है, आ, लेकिन वो भी सेटिस्फाइड नहीं है, ये भी सेटिस्फाइड नहीं है। गॉसियन प्रोसेस रिग्रेसर ने भी दिया माइनस फाइव, इसको भी छोड़ दो। डिसीजन ट्री रिग्रेसर, वाह ग्रेट, zero point sixty seven percent accuracy दी है। सारे के सारे मॉडल को पीछे छोड़ दिया हमारे डिसीजन ट्री रिग्रेसर को। चलो अब बाहर ही आती है decision sorry gradient boosting regressor. तो चलो यार वेट करते हैं और हमारा ये मॉडल कितना तीर मारता है हम देखते हैं। आई होप ये अच्छा खासा वर्क करेगा। वाह great, eight zero point eighty seven percent accuracy दे दिए। बेस्ट एवर मॉडल हमें मिल चुका है अब तक। अभी हम इंतजार करते हैं रैंडम फॉरेस्ट रिग्रेसर का स्कोर क्या है इसके लिए। तो आई होप आपको लग रहा होगा कि भाई रैंडम फॉरेस्ट तो बहुत तगड़ा स्कोर दे देगा। तो चलो यार देखते हैं ये किस तरीके से हमें बेस्ट स्कोर देता है। ये थोड़ा टाइम ले रहा है ट्रेन होने के लिए, लेकिन कोई बात नहीं, आई होप ये हमें अच्छी खासी एक्यूरेसी देगा। तो हम इंतज़ार आराम से करेंगे यार। सारे के सारे मॉडल ने उतना टाइम नहीं लिया। ओके, रैंडम फॉरेस्ट रिग्रेसर ने ओहो zero point eight four percent accuracy दिए। तो अब तक हमारा जो बेस्ट मॉडल है वो कौन सा मॉडल है, ग्रेडियंट बूस्टिंग रिग्रेसर अब तक का हमारा बेस्ट मॉडल है जिसने हमें zero point eight seven percent accuracy दी है। तो चलो यार अभी सब हमारा लास्ट एल्गोरिथम था, नहीं लास्ट नहीं था, ये एक्जी बूस्ट रिग्रेसर, इसने भी हमारा ट्रस्ट खराब कर दिया, zero point eight four percent accuracy दी है। मुझे लगा था कि भाई एक्जी बूस्ट अच्छा खासा देगा। तो चलो यार मशी multi layer perceptron regressor neural network क्या बोलता है, न्यूरल नेटवर्क हमारा अभी ट्रेन हो रहा है और देखते भाई ये कितनी हमें एक्यूरेसी देता है। ओके, तो अभी हमारा फिर कंटिन्यू हो रहा है, मतलब ट्रेनिंग चल रही है इसकी। आई होप ये मैक्सिमम आइट्रेशन हो चुका है 200। ओके, मुझे लगता है कि मैक्सिमम आइट्रेशन में ज़्यादा देना था न्यूरल नेटवर्क को, कोई बात नहीं, देखते हैं भाई ये कितना हमें एक्यूरेसी देता है। आशा करता हूँ कि भाई ये न्यूरल नेटवर्क हमें बेस्ट एक्यूरेसी देगा। चलो फिलहाल अभी भी ये ट्रेन ही हो रहा है। तो अब तक हमारे पास जो बेस्ट एक्यूरेसी आ चुकी है वो है 0.87 जो दी हमें ग्रेडियंट बूस्टिंग रिग्रेसर ने। ओके, तो यार माइनस फोर पॉइंट एट हमारे न्यूरल नेटवर्क ने पानी फेर दिया है। नेक्स्ट हमारा है आइसोटोनिक रिग्रेशन, इसने हमें स्कोर दिया है नन।
तो यार आइसोटोनिक ने हमें नन वैल्यू क्यों दी है, यहाँ पर कुछ एरर्स है, इस एरर को मैं आगे चल के सॉल्व करूँगा, राइट। तो फिलहाल के लिए हम यही कंसिडर करते हैं कि भाई जितने भी हमने Machine Learning model train किए उसमें से विनर कौन है, विनर है ग्रेडियंट बूस्टिंग रिग्रेसर, जिसने हमें 0.8724 एक्यूरेसी दी है। बेसिकली ये आर स्क्वायर वैल्यू है, तो हमें बेस्ट आर स्क्वायर वैल्यू है 1, बेस्ट आर स्क्वायर वैल्यू है 1, लेकिन हमारा जो मॉडल है इसने हमें zero point eight, zero point eight seven R square value दी है। तो भाई सारे मॉडल को हम देखेंगे तो ये बहुत बेस्ट मॉडल है। आगे चल के हम क्या करेंगे, यही मॉडल का इस्तेमाल करके इसको फाइन ट्यून करेंगे। और जो हमारा स्कोर कहाँ पर अवेलेबल था, मॉडल अंडरस्कोर स्कोर में हमारा स्कोर अवेलेबल था, तो आप उसको भी यहाँ पर प्रिंट करके देख सकते हो। तो हमारा gradient boosting regressor best model है, जिसका इस्तेमाल करके हम क्या करेंगे, आगे चल के इसके हम फाइन ट्यून करेंगे। इस पर्टिकुलर मॉडल को कौन से कौन से वेरिएबल को हम चेंज करेंगे तो हमें बेस्ट एक्यूरेसी मिलेंगी। इसी के साथ हम और एक दूसरा मॉडल देखेंगे जो हमें और अच्छे खासे एक्यूरेसी देने की कोशिश कर सकता है। तो 87 के बाद जो सेकंड, सेकंड टॉपर है, सेकंड टॉपर कौन सा मॉडल है, वो है XG boost regressor. XG boost regressor तो भाई ये मॉडल नहीं, नहीं ये मॉडल नहीं है, रैंडम फॉरेस्ट मॉडल है। दोनों मिलते जुलते हैं, लेकिन रैंडम फॉरेस्ट सेकंड हायर है, रैंडम फॉरेस्ट का सेकंड नंबर आता है और उसके बाद एक्जी बूस्ट का थर्ड नंबर आता है। तो हम क्या करेंगे, हम gradient boost regressor and random forest को दोनों को हम क्या करेंगे, पैरामीटर ट्यूनिंग करेंगे और उसके बाद हम देखेंगे कि भाई कौन सा मॉडल विन करता है। तो चलो दोस्तों, हम नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे हाइपर पैरामीटर ट्यूनिंग, राइट। तो हम मॉडल को ट्यून करेंगे और उसके बाद हम देखेंगे कि भाई कौन सा मॉडल बेस्ट है। अभी भी हमारे पास तीन मॉडल है, लेकिन ग्रेडियंट बूस्टिंग रिग्रेसर ये टॉप में आता है, उसके बाद रैंडम फॉरेस्ट सेकंड में आता है, उसके बाद एक्जी बूस्ट थर्ड में आता है। बट हम चुनेंगे बेस्ट टू जो है ग्रेडियंट बूस्टिंग रिग्रेसर और दूसरा है रैंडम फॉरेस्ट रिग्रेसर। और लास्ट में हम क्या करेंगे, लास्ट में हम सबसे बेस्ट मॉडल को चुनेंगे और वो हमारा मॉडल डिप्लॉयमेंट के लिए आगे बढ़ेगा। तो चलो दोस्तों, आपको समझ में आ चुका है कि भाई हम एक ही शॉट में किस तरीके से डिफरेंट डिफरेंट मॉडल को हम इवेल्युएट करते हैं, कौन सा बेस्ट मॉडल है हम उसको फाइंड आउट करते हैं। तो चलो दोस्तों, इस वीडियो को हम ये पे क्लोज करते हैं, मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में और उसमें हम देखेंगे किस तरीके से हम हाइपर पैरामीटर ट्यूनिंग करते हैं। तब तक के लिए सीखते सिखाते कुछ इंप्लीमेंट करते रहो। धन्यवाद।